HELLO FAMILY, ANGEL KI RASOI MEIN APKA SWAGAT HAI। आज हम बना रहे हैं चीज़ ब्रेड पॉकेट्स, जिसके लिए 250 ग्राम आलू लिए हैं, मैदा कॉर्न स्टार्च लिया है मैंने डेढ़ डेढ़ स्पून, और चीज़ ली है मैंने अपने हिसाब से। आप क्यूब क्यूब्स कम ज़्यादा कर सकते हैं। छः से सात मैंने ब्रेड के पीसेस लिए हैं और कॉर्न स्टार्च की स्लरी हमें घोलने के लिए वाटर चाहिए। इसके साथ ही मैंने लिए है चिली फ्लेक्स, साथ ही हमने थोड़ा सा सॉल्ट लिया है टेस्ट अनुसार। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आलू में से थोड़े आलू मैंने रख दिए हैं और बाकी चार पांच आलू को मैं ग्रेट कर रही हूँ। तो देखिए इसमें मैंने फ्रेश कोरिएंडर डाला है। बहुत ही प्यारी और मज़ेदार रेसिपी है और खाने में एकदम चीज़ी। तो देखिए चीज़ का क्यूब लिया है मैंने, वो पूरा सा हम ग्रेट करके डालेंगे। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ है तो सोने पे सुहागा है, मेरे पास अमूल चीज़ है, फ़िलहाल मैं उसे ही काम चला रही हूँ। तो ये बच्चों को जब भी आप बना के देंगे बच्चे खुश हो जाएंगे, टिफ़िन में भी दे सकते हैं। अगर बच्चे स्कूल और कॉलेज जा रहे हैं तो लंच बॉक्स में भी डाल सकते हैं। तो देखिए साथ में ही मैंने नमक डाल दिया, चिली फ्लेक्स अपने स्वाद अनुसार डालेंगे हम। मैं हल्का सा डाल रही हूँ आज चिली फ्लेक्स। तो देखिए मिक्स करेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद डो के जैसा हम बना लेंगे इसको। अब करना क्या है, पूरा डो एक साइड रखना है और ब्रेड के पीसेस लेने हैं और कॉर्न्स की स्लरी पहले हम बना लेंगे। सबसे पहले थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम कॉर्न की स्लरी लगा देंगे, क्योंकि हम चीज़ पॉकेट इसमें डिप करके फिर फ्राई करने वाले हैं। और ये बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी बनते हैं, खाते ही जाओगे आपको आपको पता ही नहीं चलेगा। ऐसे ही एक झटके में आप छः से सात खा लोगे। तो देखिए थोड़ा सा ये थिक है तो इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, मीडियम गोल बना देंगे। अब मैं ब्रेड्स ले लूँगी। मैंने इंग्रेडिएंट में आपको ग्रीन चटनी नहीं दिखाई, बट मैं थोड़ी-थोड़ी लगा रही हूँ। ग्रीन चटनी मेरे पास अवेलेबल है तो उससे थोड़ा टेस्ट और भी स्पाइसी और चटपटा आएगा। तो सब ब्रेड पे हम चटनी लगा देंगे। इसके बाद हमने जो चीज़ और आलू का जो डो बनाया है पूरा, उसे हम थोड़ा-थोड़ा लेके पूरा ब्रेड के ऊपर स्प्रेड करेंगे। और आलू के तो आपको पता है बच्चे कितने शौकीन रहते हैं, तो आलू की जब भी नई रेसिपी देखते हैं और बच्चे मन से खाते हैं। और ये ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है, बस अपने हिसाब से आप मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी खाना है तो आप इसमें दरदरी कुटी हुई मिर्ची डाल सकते हैं, तो उससे और भी मज़ा आएगा। यहाँ शेजवान चटनी डाल सकते हैं। तो देखिए पूरा मैंने ब्रेड पे फैला दिया है। अब इसके बाद करना क्या है, थोड़ा सा जो चीज़ लेना है और मैं इसके ऊपर भी थोड़ा ग्रेट करके डालूँगी।
ताकि हमें अंदर आलू में भी चीज़ लगे और हम जब बाइट्स खाएँगे जब भी भी हमें चीज़ का स्वाद आएगा, क्योंकि इसका नाम ही ब्रेड पॉकेट चीज़ है। तो देखिए, ऊपर से चीज़ ग्रेट करने के बाद काम ख़त्म नहीं हुआ है तो और भी थोड़ा काम है, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। अब क्या करेंगे, एक एक ब्रेड को हम छः पीसेस में या चार पीसेस में कट करेंगे। जितना आपको बड़ा चाहिए बड़ा भी बना सकते हो, छोटा चाहिए छोटा भी बना सकते हो क्यूब। तो देखिए मैं चार कर रही हूँ। तो देखिए कट करने के बाद इनको हम फ्राई करेंगे। ऑयल मैंने चढ़ा दिया है तो गरम करने के लिए। तो ये जो कॉर्न की स्लरी है ना, उसमें हम इसको डिप करेंगे और फिर डायरेक्ट ऑयल में डालेंगे। और फोक की हेल्प से हमें ज़्यादा कॉर्न स्टार्च या ज़्यादा बेटर ना लगे, ये ध्यान रखना है, नहीं तो ये बहुत ही हार्ड बन जाएंगे। तो देखिए मैं कैसे डाल रही हूँ। और अगर आप इसको स्टोर करना चाहते हैं या दो तीन घंटे के बाद फ्राई करना चाहते हैं या तुरंत भी, तो डिपिंग के बाद आप ब्रेड क्रम्स या कॉर्न कॉर्न्स का चूड़ा लगा सकते हैं या सेवइयाँ, बट मैंने सिंपल ही बनाए हैं। तो देखिए तो भी ये इतने बढ़िया बने हैं और ऐसे लग रहा है खाने में कि जैसे हम ब्रेड नहीं पूरा चीज़ पॉकेट खा रहे हैं। तो मैं आगे आपको प्लेटिंग दिखाती हूँ कितने क्रिस्प बने हैं। आपको इसका साउंड भी सुनाऊंगी। और ये मेहमान आने पे आप बनाओगे तभी भी ये क्रिस्पी ही पड़े रहेंगे और यहाँ सफ़र पे ले जाओगे तभी भी डब्बे में ये क्रिस्पी ही रहेंगे। एयर कंटेनर में डाल के आप लेके जा सकते हैं। ये सॉफ्ट नहीं होते हैं जल्दी, कम से कम दो तीन घंटे तक ये क्रिस्प रहते हैं। तो देखिए मैं आपको आगे साउंड सुनाती हूँ इसका कितना क्रिस्प है। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको रेसिपी कैसे लगी। आप इसको एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं, जब मन चाहे जब भी फ्राई करके खा सकते हैं। एकदम फ्रोज़न के जैसा आइटम है ये। तो देखिए कितना बढ़िया है। सिर्फ मैंने ये अमूल चीज़ लिया है, आप ज़रूर मोज़रेला चीज़ डालिए, उससे और भी स्वाद बढ़ जाएगा। बट फिर भी ये खाने में बहुत बहुत टेस्टी है। तो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखिए। ऐसे ही मुझे ब्लेस करते रहिए कि जैसे मैं आपके साथ जुड़ी रहूं। तो तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।